तो क्या इस बार जो लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं, राजस्थान की अगर 25 सीटों की बात करें तो क्या बीजेपी कांग्रेस में कांटे की टक्कर होने वाली है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ये समझना होगा कि टिकट वितरण मामले में बीजेपी कांग्रेस से कदम आगे है, क्योंकि 15 लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी बीजेपी राजस्थान में घोषित कर चुकी है, लेकिन कांग्रेस अभी सिर्फ तैयारी कर रही है। कांग्रेस तैयारी कर रही है क्योंकि कांग्रेस पता है दो साल दस साल से लगातार हमारी सीट नहीं आ पा रही है, तो इसलिए बड़ी मजबूती के साथ मजबूत चेहरे, चर्चित चेहरे, नामी चेहरे, ऐसे चेहरे जो चुनाव जीत सकते हैं उनको लाया जाए। और इस कोशिश में कांग्रेस के जो नेता हैं सुखजिंदर रंधावा और गोविंद सिंह डोटासरा, अशोक गहलोत, सचिन पायलट सभी लगे हुए हैं कि ऐसे चेहरे लाए जाएं जो बीजेपी को टक्कर दे सकें। तो इसके लिए कांग्रेस पूरी तैयारी कर रही है। बीजेपी पंद्रह फाइनल कर चुकी है सीट, कुछ दस सीट रह गई हैं, वो भी सुनने में आ रहा है एक दो दिन में फाइनल हो जाएंगी। कांग्रेस भी बताया जा रहा है कि जल्दी ही अपनी 25 लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित करने जा रही है, जो काफ़ी मजबूत होंगे। वो कौन होंगे वो तो समय बताएगा, लेकिन फ़िलहाल हम अगर देखें, बात करें भरतपुर लोकसभा की, तो भरतपुर लोकसभा सीट से बीजेपी की सांसद वर्तमान में हैं Ranjeeta koli। Ranjeeta koli दलित महिला हैं। Ranjeeta koli ने अपने पाँच वर्ष के कार्यकाल में लगातार अवैध खनन जैसी गतिविधियों के खिलाफ आवाज़ उठाई और यही कारण था कि उन पर तीन चार बार जानलेवा हमला हुआ। केंद्र सरकार की अनुशंसा पर Ranjeeta koli को वाई प्लस सिक्योरिटी दी गई। Ranjeeta koli काफ़ी काम भी कर रही थी, अवैध खनन के खिलाफ बोल रही थी, महिला अत्याचार के खिलाफ बोल रही थी, पाँच साल से लगातार आवाज़ उठा रही थी और जो मुद्दे भरतपुर के थे, जो समस्याएं भरतपुर की थीं, उनको उठाने का काम वो लोकसभा में भी कर रही थी। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लोगों को विश्वास नहीं हुआ जब Ranjeeta koli की टिकट काट दी गई और नया चेहरा Ramswaroop Koli को टिकट दे दी गई भरतपुर लोकसभा सीट से। शायद ये चीज़ हजम तो Ranjeeta koli को भी नहीं हो पा रही होगी, ना Ranjeeta koli के समर्थकों को हो पा रही होगी, लेकिन वजह क्या रही कि Ranjeeta koli की टिकट काटी गई। हालांकि लोगों की अपनी अपनी अलग अलग राय है, लेकिन जो कुछ बात निकल के आती है वो ये भी है कि प्रदेश जो बीजेपी नेतृत्व है वो Ranjeeta koli से एक सामंजस्य जस्य इन दोनों के बीच में नहीं बैठ पा रहा था पाँच साल से, यही भी एक वजह हो सकती है। हालांकि Ranjeeta koli ने काम बहुत किए थे, आवाज़ बहुत उठाई थी, लेकिन सामंजस्य नहीं बैठ पाया, यही वजह है कि उनकी टिकट कहीं ना कहीं काटी गई है। अब Ramswaroop Koli जिनको चेहरा बनाया है लोकसभा सीट भरतपुर से बीजेपी ने, वो हैं कौन? Ramswaroop Koli कक्षा बारहवीं तक पास हैं, बारहवीं तक उन्होंने पढ़ाई की है, भुसावर के रहने वाले हैं, बैर विधानसभा क्षेत्र में आता है।
2004 से 2009 तक बयाना सीट से जो आरक्षित रही थी परिसीमन से पहले, वह भाजपा के सांसद रहे थे। उसके बाद फिर 2018 के विधानसभा चुनाव में उनको बैर विधानसभा से टिकट दिया था, वो चुनाव हार गए थे। भजनलाल जाटव ने जो पीडब्ल्यूडी मंत्री केंद्र सरकार बने, उन्होंने उनको चुनाव हराया था। तो काफ़ी 2009 के बाद अगर हम कहें तो Ramswaroop Koli ऐसे ही घूम रहे थे, हालांकि पार्टी ने उनको टिकट दिया था 18 के विधानसभा चुनाव में, लेकिन वो चुनाव हार गए थे। लेकिन जो लग रहा था, जो चल रहा था कि तीन चार नाम हैं जो काफ़ी दावेदारी कर रहे हैं, उनमें कोई आ सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा दावेदारी Ranjeeta koli की मानी जा रही थी, क्योंकि वो महिला भी हैं और बीजेपी ने उनको कई बार कमेटी जो बाहर गई थी उनमें भी सदस्य बनाकर भेजा था, तो ऐसा लग रहा था कि Ranjeeta koli का टिकट नहीं कट सकता। लेकिन कहा जाता है बीजेपी में किसी को टिकट मिल सकता है, किसी का टिकट कट सकता है, किसी को कोई पद मिल सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पूर्व नियोजित कुछ नहीं होता है, जब चाहे जिसके साथ जो कुछ हो सकता है। और यही वजह है कि Ranjeeta koli टिकट कटी, Ramswaroop Koli को मिल गया। अब सवाल यह है कि Bharatpur लोकसभा सीट से जो चुनाव होने जा रहा है लोकसभा का, कांग्रेस तो प्रत्याशी अभी घोषित करेगी, कौन होगा, कैसा होगा, पुराना होगा, नया चेहरा होगा, वो तो अभी देखने वाली बात होगी। लेकिन Ramswaroop Koli को जो चेहरा बनाया है, जो विधानसभा चुनाव भी हार गए थे 18 में, क्या वो कितने मजबूत रहेंगे, बीजेपी कांग्रेस की टक्कर कैसी रहेगी? अब देखिए, अमूमन तो अब तक ये देखने में आया है, दस साल, दस वर्षों से लगातार हम देख रहे हैं दो लोकसभा चुनावों में कि बीजेपी मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ती है, और आज भी यही बात कह रही है कि मोदी के चेहरे पर ही हम चुनाव लड़ रहे हैं। जब मोदी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ रहे हैं तो लोकसभा सीट किससे कौन प्रत्याशी होगा वो फिर कोई इम्पोर्टेंट चीज़ भी नहीं होती है। प्रत्याशी का चेहरा कौन है वो कोई बड़ी बात नहीं है, जब चेहरा ही मोदी है तो। लेकिन फिर भी, फिर भी चेहरे बदले जाते हैं और बदलने की बात पहले भी की जा रही थी राजस्थान में, इसलिए चेहरे बदले भी गए। अब Ramswaroop Koli कांग्रेस के आने वाले जो भी प्रत्याशी उनसे कैसी इनका मुकाबला रहेगा, टक्कर रहेगा, वो भी देखा जाएगा। लेकिन जातीय समीकरण भी यहाँ हावी रहेगा और जातीय समीकरण, जातीय फैक्टर भी काम करता है चुनाव में। हालांकि दो बार से नहीं कर रहा है, मोदी के नाम पर वोट जाती नहीं, लेकिन इस बार बता रहे हैं कि कास्टिंग फैक्टर बहुत ज़्यादा काम करेगा, बहुत ज़्यादा बेसिक मुद्दे काम करेंगे। क्योंकि मुद्दा ये भी होगा कि ईआरसीपी पर जिस तरह से बीजेपी सरकार ने एमओयू कर लिया है मध्य प्रदेश के साथ, लेकिन कांग्रेस बार-बार जनता के बीच आवाज़ उठा रही है, एमओयू हुआ है तो फिर वो जनता के हित में है, तो फिर जनता के सामने प्रेस के माध्यम से उसका खुलासा क्यों नहीं होता, सदन में उसको रखा क्यों नहीं जाता, चर्चाएं की जाती हैं, सदन में क्यों नहीं रखा जाता, एमओयू में क्या है, किसका शेयर कितना है, कब पानी मिलेगा, किसको कितना मिलेगा, वो सब बताना चाहिए, जनता को गुमराह नहीं करना चाहिए। लेकिन वो भी एक मुद्दा हो सकता है। डीजल पेट्रोल की जो रेट बढ़ी हुई है, यहाँ पे लोग परेशान हैं।
मोदी आए थे विधानसभा चुनाव में कैंपेन में, तो उन्होंने वादा किया था डबल इंजन सरकार बनते ही राजस्थान में पेट्रोल डीजल की कीमत कम कर देंगे, लेकिन तीन महीने हो गए डीजल की कीमत, पेट्रोल की कीमत कम नहीं हो पाई। ये भी एक मुद्दा हो सकता है। किसानों का जो आंदोलन चल रहा है वो भी एक मुद्दा हो सकता है। जाट केंद्र के ओबीसी में जाट आरक्षण आंदोलन भी एक मुद्दा हो सकता है। भरतपुर धौलपुर के जाट जो डिमांड कर रहे हैं, चालीस दिन से महापड़ा पर बैठे हुए थे, लेकिन सफलता नहीं मिली और आश्वासन दिया गया कि आपको आचार संहिता से पहले आरक्षण का नोटिफिकेशन करवा दिया जाएगा, लेकिन आचार संहिता लगने वाली है, कोई सुगबुगाहट नहीं है, तो जाटों को आरक्षण मिलने की जो संभावना है वो फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है। और जाटों ने ये ऐलान भर दिया है, ये कसम खा ली है गंगा जल लेकर कि अगर आरक्षण नहीं मिला, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं। और फिर बता रहे हैं जाट जो आरक्षण संघर्ष समिति, उन्होंने ग्यारह इक्यावन आदमियों की कमेटी गठित कर ली है। पूरे ज़िले में हर पंचायत हेडक्वार्टर पर ग्यारह ग्यारह आदमियों की कमेटी का गठन अलग से होगा और जिनका काम होगा कि करीब दस हज़ार वो पोस्टर बनवा के ला रहे हैं और गांव-गांव जाटों के हर घर में, हर गांव में वो चिपकाएंगे और जाएंगे और लोगों को गंगा जल हाथ में लेकर कसम खिलाएंगे कि हमारे आरक्षण नहीं दिया इसलिए बीजेपी को वोट नहीं दी जाए। तो अगर जाटों का ये अभियान शुरू होता है बीजेपी के खिलाफ तो ये भी बीजेपी के लिए यहाँ ज़्यादा अच्छा संकेत नहीं है। तो बताया जा रहा है टक्कर अब के हो सकती है। आम जनता से जब हमने बात की है कि दो बार की छोड़ी, इस बार जो चुनाव होने जा रहा है दस साल में काफ़ी कुछ परिवर्तन हो गया है और अब जो मुद्दे हैं वो हावी रहेंगे, स्थानीय मुद्दे भी हावी रहेंगे। इसके वजह यही वजह है कि अब के बीजेपी और कांग्रेस में भरतपुर लोकसभा सीट और धौलपुर करौली लोकसभा सीट पर बहुत ज़्यादा कड़ी टक्कर होने वाली है। क्या होगा क्या नहीं होगा, कौन ऊपर जाएगा कौन नीचे जाएगा, ये अभी फ़िलहाल तय नहीं है, कोई कह नहीं सकता। लेकिन ये ज़रूर है कि मोदी के नाम पर वोट अमूमन पड़ती ही आई हैं, वह विश्वास भी है लोगों को। लेकिन ये जो जातीय समीकरण ये हावी होने वाले हैं जो विधानसभा चुनाव में देखे जाते हैं, अब के लोकसभा चुनाव में भी अगर ये जातिवाद हावी होते हैं, जाति फैक्टर चलते हैं, बेसिक मुद्दे चलते हैं, जाट आरक्षण आंदोलन का मुद्दा अगर भुनाया जाता है, क्योंकि देखिए ये समझना होगा भरतपुर जिला जाट बाहुल्य जिला है, सबसे ज़्यादा जाट मतदाता है और जाटों ने आरक्षण को लेकर बीजेपी के खिलाफ ऐलान भर दिया है, क्योंकि आरक्षण नहीं मिला है तो बीजेपी को वोट नहीं देंगे। अगर वो ये अभियान शुरू करते हैं, पुरजोर तरीके से करते तो बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं देखिए नुकसान तो हो सकता है। धौलपुर करौली में यही बता रहे हैं। धौलपुर में आपने देखा विधानसभा चुनाव में बीजेपी का खाता नहीं खुला, तो धौलपुर करौली जो लोकसभा सीट है वहाँ पे भी जो मनोज राजौरिया थे बीजेपी के सांसद हैं, वो भी कम वोटों से चुनाव जीतते आए हैं, तो वहाँ पे भी कड़ा मुकाबला बताया जा रहा है। तो इसलिए कहा जा सकता है पूर्वी राजस्थान की जो दो सीट हैं, भरतपुर और धौलपुर करौली, यहाँ अब के मोदी फैक्टर काम करेगा, वो अच्छी बात है, लेकिन कांटे की टक्कर बीजेपी कांग्रेस में हो सकती है जिस तरह से लोग बता रहे हैं।